हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज क्लास 10 के स्टूडेंट व 12 के स्टूडेंटों के लिए एक इम्पोर्टेंट पॉइंट पे यहाँ बात करना है कि आप परीक्षा कक्ष में किन बातों का ध्यान देंगे। फ्रेंड्स, यदि आप इन बातों को ध्यान देते हैं तो आप क्या करेंगे कि आप देखेंगे कि आप बोर्ड के एग्ज़ाम में 95 से लेकर 97 परसेंटेज तक प्राप्त कर सकते हैं। हाँ फ्रेंड्स, ये सच बात है कि फ्रेंड्स कई स्टूडेंट बहुत ज़्यादा पढ़ने में अच्छे होते हैं, लेकिन वो क्या बोर्ड के एग्ज़ाम में गलतियाँ कर जाते हैं, वो एग्ज़ाम में टॉप नहीं कर पाते हैं। लेकिन एक स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि जो इन सभी बातों को एग्ज़ाम हॉल में ध्यान देते हैं तो वो क्या कर जाते हैं, टॉप कर जाते हैं। ठीक है, तो एक टॉपर जो होते हैं और एक अच्छे स्टूडेंट में क्या अंतर होता है, जो टॉप कर जाते हैं और एक स्टूडेंट जो होता है जो टॉप नहीं कर पाता है, उसमें क्या अंतर है, आज उन्हीं बातों पर हम बात करेंगे। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, पहला पॉइंट रहेगा कि परीक्षा कक्ष में ध्यान देने योग्य बिंदु, यानी किस बिंदुओं पर आपको ध्यान देना है। यहाँ पे आपको पेपर भी दिखाएंगे और पेपर दिखा के समझाएंगे कि आपको क्या गलती नहीं करना है। पहला पॉइंट आपका रहेगा कि परीक्षा देते समय सर्वप्रथम प्रश्न पत्रों को ध्यानपूर्वक पढ़ें। देखिए फ्रेंड्स, कभी स्टूडेंट क्या करते हैं कि प्रश्न पत्र मिलता है वो हल करना स्टार्ट कर देते हैं। जैसे आपको ये प्रश्न पत्र देखिए गणित का है और ये जो है बोर्ड के द्वारा ये मॉडल पेपर जारी किया गया है। आपको तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलेगा और जो आपका नंबर रहेगा सत्तर नंबर का मिलेगा। ठीक है, सत्तर नंबर का पूरा पूर्णांक रहेगा। फ्रेंड्स देखिए, आपको जैसे कापी ये प्रश्न पत्र मिलेगा आपको, तो पहले इस प्रश्न पत्र को लीजिएगा, इसके सामान्य निर्देशों को पढ़ लीजिएगा, अच्छे से पढ़िएगा। पढ़ने के बाद आप सभी प्रश्नों को क्या कीजिएगा, खंडवार जैसे बहुविकल्पी, इस साल क्या है कि आपका बीस प्रश्न बहुविकल्पी में हर सब्जेक्ट में रहेगा। सभी प्रश्नों का आप अच्छे प्रकार से सभी प्रश्नों को इस तरह प्रश्न पत्र मिलेगा, सभी को आप पढ़ लीजिएगा। पहले सभी प्रश्न को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। पढ़ने के बाद देखिए फ्रेंड्स क्या करना है, दूसरा पॉइंट पे यहाँ पे देखिए कि दूसरा पॉइंट रहेगा परीक्षा में प्रश्नों को खंडवार हल करें। देखिए फ्रेंड्स, इस साल जो आपका पेपर रहेगा, जो बोर्ड के एग्जाम में पेपर होने वाला है, उसमें खंड अ और खंड ब रहेगा, दो भाग रहेंगे। ठीक है, खंड ब रहेगा, दो भाग रहेंगे। ठीक है, अब देखिए जब दो भाग आपका रहेगा तो इसमें खंडवार का मतलब होता है जैसे खंड अ स्टार्ट करना, जैसे यहाँ पे लिखेंगे प्रश्न, यहाँ पे पहले ऊपर लिख लीजिए खंड, जैसे खंड अ का हल करना है तो खंड अ लिख लीजिएगा। ठीक, इसमें जैसे प्रश्न नंबर वन है तो ये तो बहुविकल्पी रहेगा पूरा, इसमें बीस नंबर का बहुविकल्पी आएगा। ठीक है, पचास नंबर का आपका वर्णनात्मक रहेगा। ठीक है, लिखना रहेगा। अब खंड ब के जैसे आपको मान लीजिए खंड अ है, खंड ब लिखना है तो यहाँ पर लिखिएगा खंड ब। ठीक है, खंड ब लिखिएगा। अब खंड ब लिखे, जैसे प्रश्न नंबर आपका जो हो, प्रश्न यहाँ पर लिखिए प्रश्नोत्तर संख्या जैसे चौथे नंबर का प्रश्न को हल करना है तो यहाँ पर लिखिए चार। फिर इसके बाद यहाँ से इस तरह आप हेडलाइन डाल के यहाँ से आप लिखना स्टार्ट कर दीजिएगा, ठीक है। तो खंड ब का हल करें तो खंड ब का हल कर लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, तीसरे नंबर का पॉइंट क्या ध्यान देना है आपको कि परीक्षा में आंकिक जो प्रश्नों को हल करते समय प्रयोग किए जाने वाले जो सूत्र होते हैं, प्रतीक होते हैं, इकाई अवश्य लिखें। देखिए फ्रेंड्स, मैथ में जैसे क्या होता है कि आप मैथ हो या विज्ञान हो, जब हल करते हैं तो वहाँ पे कहीं पे सेंटीमीटर आ जाएगा, तो आप कई स्टूडेंट आंसर तो आता है राइट, उनका आंसर आ जाएगा, जैसे मान लीजिए पाँच आ गया, आंसर सही है, लेकिन इस मात्रक को लिखना वो भूल जाते हैं, जिससे उनका नंबर कट जाता है, ठीक है। तो ये मात्रक हुआ, आप प्रतीक हुआ कि किससे दिखाना है, इसको लिखना जरूरी होता है। अब फ्रेंड्स जैसे प्रश्न आप हल कर रहे हैं तो उसमें सूत्रों का भी प्रयोग होता है, तो आप सूत्र का जो प्रयोग होता है उस सूत्र को भी कोष्टक में ऐसे बना के, जैसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर कहीं फार्मूला यूज होता है, तो यहाँ पे बगल में कोष्टक बना के ए प्लस बी स्क्वायर का फार्मूला जरूर वहाँ पे बगल में लिख दीजिएगा, ठीक है। जरूर वहाँ पे दिखाना पड़ता है, जैसे जो एग्जामिनर होते हैं वो समझ जाते हैं कि आप इसी सूत्र पे उस सवाल को लगाए हैं। कई स्टूडेंट होते हैं क्या करते हैं कि सूत्र नहीं लिखते, वो सवाल लगाते चले जाते हैं और सूत्रों का प्रयोग नहीं करते हैं, जिसकी वजह से उनका नंबर यदि आंसर सही भी आता है लेकिन उनका नंबर एक दो नंबर कट जाता है इसकी वजह से, ठीक है। तो इन सभी बातों को ध्यान देना है। चौथे नंबर का पॉइंट आपका क्या रहेगा फ्रेंड्स, देखिए चौथे नंबर का पॉइंट है आपका कि उत्तर पुस्तिका में सुंदर तथा स्पष्ट लिखें। अब फ्रेंड्स कई स्टूडेंट क्या होता है कि जैसे ही उनको पेपर मिलता है, पेपर मिलने के बाद तुरंत एक नंबर, दो नंबर, चार नंबर डायरेक्ट लगाना स्टार्ट कर देते हैं। उनको प्रश्न नहीं भी आता रहेगा तब भी वो गलत सही गलत सही पहले पेज, दूसरे पेज, तीसरे पेज पर लगाना स्टार्ट कर देते हैं। आपको यही गलती नहीं करना है फ्रेंड्स कि आप जब भी उन प्रश्नों को हल करें जिस प्रश्न का आंसर आपको सही आ रहा है तो पहले पेज या दूसरा पेज जो होता है उस पर पहले पेज पे आप क्या कीजिए कि जो आप जिस प्रश्न का आंसर आपको अच्छे से आ रहा है पहले उसी प्रश्न को आप यहाँ पे पहले पेज पे हल करें, जिससे आप एग्जामिनर क्या होता है कि पहले पेज, दूसरा, तीसरा पेज पे जब वो देखता है, यदि आप साफ एवं स्वच्छ लिखे रहते हैं तो आगे थोड़ा मोड़ा गलती भी आपसे हो जाता है किसी प्रश्न में, तो क्या करता है उस पर भी नंबर दे के वो आगे बढ़ जाता है। इसलिए कि आपको पता है कि जो एग्जामिनर होते हैं आपका कापी चेक करते हैं, वो एक या दो मिनट में सभी कापी चेक करना रहता है, यानी कि एक कापी को बहुत समय देते हैं, एक या दो मिनट। अब पहले पेज पे उसका पहले पेज पे यदि आप स्वच्छ सुंदर लिखे रहेंगे तो समझ जाएगा कि ये स्टूडेंट बहुत अच्छा है, वो नंबर देते हुए आगे बढ़ जाता है, ठीक है। आपका अगला पॉइंट है कि शीर्षकों को लिखते हैं, लिखने के लिए काले व नीले पेन। तो फ्रेंड्स ये तो पता होगा आपको कि काला पेन और नीला पेन का ही प्रयोग करना है आपके बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है। काले पेन का प्रयोग हेड हे हेडिंग दे दीजिएगा। काले पेन का प्रयोग क्या किस लिए करेंगे, हेडिंग देने के लिए, और नीले पेन का प्रयोग आप लिखने के लिए कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट आपका है कि सर देखिए ये आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, कि सर्वप्रथम सरल प्रश्नों को हल करके उसके बाद कठिन प्रश्नों को हल करें। फिर जैसे आपको प्रश्न पत्र मिलेगा तो आप क्या कीजिएगा, पूरे प्रश्न पत्र को पढ़ लीजिएगा एक बार, उसमें से जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले आ रहा हो उन्हीं प्रश्नों को आप सबसे पहले पहले पेज दूसरे पेज और लिखते चले जाइएगा, ठीक है। पहले पेज पर उन्हीं प्रश्नों को हल किया जाता है कि जिसका आंसर आपको सरल भाषा में आ रहा हो, आपको सिंपल लग रहा हो, उसी को हल, और कठिन प्रश्नों को आप बाद में लिखिएगा, ठीक है। देखिए आपका अगला पॉइंट है क्या करना है, समय का ध्यान रखते हुए प्रश्न, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि आप समय के अकॉर्डिंग सभी प्रश्नों का आंसर दें। किस प्रश्न को कितना समय देना है आप पहले से सेट कर सकते हैं। जैसे आपका दो नंबर का प्रश्न है तो उसको दो नंबर के हिसाब से ही उसको लिखना है, ये नहीं है कि दो नंबर का है तो आप दो तीन पेज उसी का आंसर लिखते चले जाए, ऐसा नहीं करना आपको। समय का भी ध्यान देते हुए लिखना है, इसलिए कि तीन घंटा में सभी का आंसर भी देना है आपको। तो दो नंबर का है तो दो नंबर के हिसाब से आधा पेज पे लिख दीजिए, यदि चार नंबर का है तो चार नंबर का कम से कम एक पेज पे लिखिए, छः नंबर का है तो कम से कम दो पे आ, कम से कम दो पेज पे लिखिए, ठीक है। इस प्रकार से नंबर के हिसाब से आंसर दिया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। इन बातों का आपको एकदम ध्यान देना है, ये मत कीजिएगा कि नहीं दो नंबर का है तो उसको दो पेज तीन पेज पे लिख लिखिएगा, ऐसा नहीं करना। यही सब गलतियाँ जो आप करते हैं बोर्ड के एग्जाम में, उन्हीं बातों पर यहाँ पर आप चर्चा कर रहे हैं, जिससे आप इन सभी गलतियों से बच जाएं। देखिए आपका अगला है कि प्रश्नों के प्रकार के आधार पर उत्तर लिखें। प्रश्नों के प्रकार का मतलब ये हो जाता है कि जैसे यही आपको बताएं कि जैसे दो नंबर, चार नंबर, छः नंबर, क नंबर का, उसी के हिसाब से उसका आंसर देना है। यही बात जो समझा है वही यहाँ पे लिखा है, प्रश्नों के प्रकार के आधार पर आपको उत्तर देना है। आपका अगला है चित्र का प्रयोग करें। फ्रेंड्स ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा, जिसमें आपको चित्र है, जैसे आपका जैसे सवाल लगा त्रिकोणमिति है तो त्रिकोणमिति में डायरेक्ट मत लगा दे, इस तरह आप समकोण त्रिभुज बना देंगे तो उस चित्र बन जाएगा। और इसको आप क्या कीजिए, ब्लैक पेन हुआ या किसी पेंसिल के द्वारा आप स्वच्छ एवं सुंदर बनाइएगा पेंसिल। या मान लीजिए कि आप विज्ञान का दे रहे हैं तो विज्ञान में जैसे हृदय क्या आ गया, ठीक है, फेफड़ा का आ गया, तो उसका स्वच्छ चित्र भी बनाइए। यदि आप चित्र बना देते हैं और कम भी थोड़ा सा एक दो लाइन कम लिखते हैं तब भी आपको नंबर उस पर यदि चार नंबर का तो चार नंबर पूरा मिलेगा। तो चित्र जिस प्रश्न में आपको चित्र आ रहा है, यदि पेपर में कहा है तभी भी, नहीं कहा है तभी भी, यदि चित्र आ रहा है आपको तो उसका चित्र जरूर आप बनाएं, ठीक है। आपका अगला पॉइंट है जो लास्ट पॉइंट है, क्या ध्यान देना है कि उत्तरों को लिखने के बाद उत्तर पुस्तिका का अवलोकन करें। देखिए उत्तर पुस्तिका का अवलोकन करने का मतलब ये होता है कि जैसे आप स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक पूरा प्रश्न हल कर लिए हैं, फिर भी आप उसको एक बार दो बार मिला लीजिए, कोई प्रश्न का आंसर आप छोड़े तो नहीं हैं, एक दो बार मिला लेंगे। यदि कोई प्रश्न का आंसर छूटा है आपसे तो उसको लिख सकते हैं, ये मत कीजिएगा नहीं ये लिख दिए आपके पास समय बचा है आधा घंटा तो आप आराम से उसमें बैठिएगा, नहीं तो हम तो पूरा प्रश्न कर लिए हैं। तो देखिए आपको क्या करना है कि पूरा आप देख लीजिएगा उसमें कि किसका आंसर छूटा है किसका आंसर नहीं छूटा है, तो उसको आप लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यदि आप इन जो आपको 10 पॉइंट बताएं आपको, इन दसों पॉइंट को आप ध्यान देते हैं तो बोर्ड के एग्जाम में आपको 95 से 97 परसेंटेज लाने से कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है। तो पढ़ाई के साथ साथ में आपको जो गलतियां करते हैं उस गलती पे आज हम बात किए हैं, इन बातों को आप ध्यान दीजिए जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में अच्छे से अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।